हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। तो क्या आपके पास इस तरह का WATERING CAN है? अगर आपके पास इस तरह का WATERING CAN नहीं है तो मैं आज आपको बताऊंगी कि हम घर पर ही DIY करके इस तरह का WATERING CAN कैसे बना सकते हैं, क्योंकि WATERING CAN बहुत ज़रूरी होता है, स्पेशली जब हम ऑर्नामेंटल प्लांट्स को पानी देते हैं या जो हम सीड्स लगाते हैं उनको पानी देते हैं, तो उनके लिए ऐसा WATERING CAN बहुत ज़रूरी होता है ताकि सीड्स डिस्टर्ब नहीं हो और जब हम ऑर्नामेंटल प्लांट्स को दें तो वो अच्छी तरह से उनकी पत्तियाँ साफ़ हो जाएं और उनको हम नहला लें। फूलों वाले पौधों में WATERING CAN से पानी ऊपर से नहीं दिया जाता, उनके फूल और पत्ते गीले नहीं हो, इस चीज़ का ध्यान रखा जाता है। तो आज हम जो है वो घर में ही WATERING CAN बनाते हैं और उसके लिए देखिए ये पाँच लीटर की ऑयल की बॉटल है मेरे पास। ये जो कैन जब ख़त्म हो जाता है तो इससे हम बहुत अच्छी तरह से पाँच लीटर पानी भी आ जाता है। और वैसे पाँच लीटर का WATERING CAN बेस्ट रहता है, इससे ज़्यादा का जब आप WATERING CAN बाज़ार से भी मैं पाँच लीटर का ही प्रेफर करती हूँ, क्योंकि दस लीटर वाला मेरे से उठाया नहीं जाता है, भारी लगता है दस लीटर पानी आप उठा के फिर उसको टेढ़ा करके और पौधों को दें, तो पाँच लीटर का बेस्ट रहता है। और ये पाँच लीटर की बॉटल है, तो इससे आज हम बनाएंगे WATERING CAN. इसमें जो पेपर वाला वगैरह लगे होते हैं इनको आप अच्छी तरह से हटा लीजिए। फिर हम क्या करेंगे कि इसका ये जो कैप है ना, ढक्कन है, आ, किसी भी नीडल की हेल्प से, आ, कोई नीडल हो आपके पास या कोई बड़ा वाला सेफ्टी पिन होता है वो हो, तो उसकी आ, मदद से इसमें हम होल्स कर लेंगे। सेफ्टी पिन से जो होल्स होंगे ना वो थोड़े छोटे होते हैं, वो भी अच्छे हैं। और अगर आपके पास थोड़ा सा इससे मोटी कोई चीज़ है तो आप उससे भी होल कर सकते हैं, उससे पानी और आसानी से निकलता है। और पूरा अच्छी तरह इसमें
मैंने आपको बोला तो था कि ये।
तो इसमें हम ना ऐसे छेद कर लेंगे सारे में, गैस पे गरम कर करके। थोड़ी सी मोटी नीडल होती तो और भी अच्छी तरह उसमें क्या है पानी इजीली निकलता है। और अच्छी तरह से सारा पूरा जितना ढक्कन है ना, जितने मैक्सिमम आपसे इसमें होल्स हो सकते हैं उतने मैक्सिमम इसमें हम होल कर लेंगे। और एक और तरीका होता है जिसमें आप थोड़ा सा इस ढक्कन के इधर साइड में भी छेद कर सकते हैं, लेकिन फिर ये बेस्ट रहता है और ड्यूरेबल है ये ज़्यादा तरीका। तो ये देखिए ये अच्छी तरह से सारे में हम छेद कर लेते हैं इसके।
ढक्कन को उतार के भी कर सकते हैं आप। जैसे मैंने इस बॉटल में ढक्कन को लगे रहने दिया है और मैं होल कर रही हूँ। आप इस ढक्कन को हटा के अच्छी तरह तो भी आप होल कर सकते हैं, वो भी कन्वीनियंट रहता है। और बॉटल को अच्छी तरह से धो लेंगे सरफ से, ताकि अंदर ऑयल नहीं रहे। और उतार के भी अच्छा रहता है, पर मैंने मुझे लगा कि आप लोगों को ऐसे दिखा दूँ तो ज़्यादा है, देखिए। और फिर क्या है, अंदर की तरफ़ जो प्लास्टिक, जैसे हम नीडल डालते हैं तो अंदर की तरफ़ जो प्लास्टिक सा निकल जाता है, उसको भी आप चाकू वगैरह से काट के हटा दें, ताकि ये छेद अंदर की तरफ़ से वो प्लास्टिक दोबारा से अंदर होल में फंसने से बंद नहीं हो जाए। ये देखिए मैं होल कर रही हूँ सारे। बार बार नीडल को गर्म करना पड़ता है, क्योंकि ये जो ढक्कन है ये थोड़ा सा अच्छी थिक लेयर मज़बूत होता है ये, इसलिए थोड़ा सा इसको देखिए अच्छी तरह से सब मैंने कर लिए है। और ये जैसे मैं कह रही थी ना, एक्स्ट्रा जो प्लास्टिक जो है ऊपर को निकल जाता है, वो अंदर से और बाहर से दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से उस प्लास्टिक को हटा लेंगे हम। और फिर अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे तो ये कलर कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, क्योंकि येलो WATERING CANS भी बहुत आते हैं बाज़ार। अब मेरे पास ये थोड़ा सा बचा हुआ कलर पड़ा था, तो मैंने कहा चल इस पर कलर <laughs> कर देते हैं, थोड़ा सा बचा हुआ सा है ये, ज़्यादा इसमें है नहीं। <laughs> तो इसमें कर देते हैं, ये देखिए। और करके इसके ऊपर आप लिख सकते हैं WATERING CAN, और या इसमें डॉट्स बना लें, सजा सकते हैं इसको। इसमें पोल्का डॉट्स भी, जैसे ये लाल रंग का करके पीले डॉ पोल्का डॉट बना दें, या जैसे मैंने अभी इस रंग का बनाया है इसके ऊपर भी पोल्का डॉट भी बना सकते हैं बड़े बड़े गोले से। और बस पेंट ये ख़त्म ही होने वाला है, मेरा थोड़ा सा बचा है, तो मैंने कहा चलिए थोड़ा सा फील दे देते हैं कि ये WATERING CAN बन रहा है। अब ये ख़त्म हो गया कैन, तो फिर अब ये देखिए, अब इस पर Fun Gardening लिख देते हैं। हाथ ब्रश से अच्छी तरह चल नहीं रहा ये, वो फैब्रिक कलर है, वो फेविक्रिल वाले जो कलर आते हैं एक्रेलिक वाले, वो वाले कलर है। इससे <laughs> मेरे से इतना अच्छी तरह नहीं लिखा जा रहा, मैं दूसरी साइड दिया से लिखवा लूँगी।
बहुत लंबा हो गया, दिया कह रही बाहर तक आपने निकाल दिया है। तो अब ये दिया ने लिख दिया इस साइड। और ये इस जगह भी होल कर सकते हैं आप, यहाँ पर भी। आ, उससे क्या होगा कि आपको पूरी बॉटल टेढ़ी करेंगे तो ही निकल जाएँगे। वो भी बहुत अच्छा रहता है जिस इस जगह होल करना। जब हमने ढक्कन में होल किए हैं तो फिर हमें क्या बॉटल को उल्टी करना पड़ेगा, ऐसे बिल्कुल नीचा करना पड़ेगा पानी देने के लिए। ये देखिए अब ऐसे इसको पूरा उल्टा करना पड़ता है हमें। और जहाँ मैंने अभी बताया साइड में होल करेंगे तो थोड़ी सी टिल्ट करनी पड़ती है। ये देखिए अब आपका WATERING CAN तैयार हो गया हमारा। ये देखिए बस इसको ये है कि थोड़ा सा सीधा करके थोड़ी थोड़ी देर बाद सीधा करके वापस उल्टा करेंगे आप। और इसमें मेरे इसमें होल्स बहुत बारीक हैं, आप थोड़े से होल आ, मोटे, हल्की सी मोटी कोई पिन है उससे करें होल, तो आपके पास देखिए कितना अच्छा WATERING CAN तैयार हो गया। और बिल्कुल फ्री, घर में कोई बॉटल पड़ी होती है हमारी, खाली होती है ऑयल की बॉटल्स, उससे बिल्कुल फ्री तैयार हो गया। और ये तो मैंने ढक्कन में छेद किया है, वैसे मुझे साइड में छेद करना भी अच्छा लगा, पर दिया ने कहा कि इसी में करो, तो फिर ऐसे मैंने कर लिया। वैसे भी कर सकते हैं अगर करना हो, और दोनों साइड भी कर सकते हैं आप, कि वहाँ भी कर लें। इसमें क्या है, ये थोड़ा देखिए पूरा उल्टा करना पड़ता है, है ना, लेकिन प्रेशर से पानी जाता है तो अच्छा फुवारा बनता है। अच्छा, फिर जैसे कई बार क्या होता है वाटरिंग कैंस में आगे से हम फवारा हटा देते हैं और ऐसे भी पानी दे सकते हैं। देखिए अगर आपने ढक्कन हटा दिया तो आप इसमें से ऐसे भी पानी दे सकते हैं। तो, तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ये आइडिया अच्छा लगा हो, तो आप भी ऐसा WATERING CAN बना सकते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.